सर उस पर आते हैं डीटेल में लेकिन आपने बड़े इंट्रेस्टिंग तरीके से यहां पर धर्म, विज्ञान और जियोतिश के बीच एक एक ब्रिज जैसी जो सूरत दिखाई अपने इस पूरे बातचीत में वो बहुत दिल्चस्थ था लेकिन अपने जर्शिकों को एक ब मनोगिया से दुबारा संपाई सादी की कोशिश रेंगे लिए इस बीच तीन तस्वीरें आपके सामने हैं कोलंबो, चैन्नई और आबुदाबी जहां पर अलग लग स्टेज इस वक्त सूर्य की दिखाई दे रही है और कहते हैं कि बदलाव जो है वो प्रकृति का नियम ह होता है और ऐसे में आज जो बदलाव सूर्य में दिखाई दे रहा है उसे देखने के लिए हजारों नहीं लाखों की संख्या में लोग जोड़ रहे हैं अलग लग शेहरों में हाला की जो पूरा नौट इंडिया है वहां पर हाला की देखने में थोड़ी से दिक्कत क्योंकि कई जगों पर काफी ठंड है कोहरा है वहां पर इस तरह की स्टेज हो सकता है कि आपको नहीं दिखाई दे लेकिन अगर आपके पास सुविधा है टेलिसकोप से देखने की तो आप जरूर ऐसी जगह पर जाएं जहां से आप ये सूरिग रहें जैसी अद्भुत ख ही ने एक आपको इंतजार करना पड़ेगा इस तरह की खगोल्य घटा को देखने के लिए हम आपको दिखा रहे हैं तस्वीरे जहां पर अबुदाबी चैन्नई और कोलंबो में सूरिग रहें दिखना शुरू हो चुका है आठ बचकर 17 मिनट से इसकी शुरुवात हो चु या बरतनी चाहिए वो भी बता रहे हैं साथि आप विग्यान के अंगल से भी इस पूरी खगोलय घटना को समझ सकते हैं क्योंकि यहाँ पर हमायो पास खगोल शास्तरी भी है हमाया पास विग्यानिक भी है और ऐसे एक्सपर्स हैं जो आपको बता रहे है कि किस तदा की सारधानी आपको बलतनी चाहिए जब आप इस पूर सूरियंट को देखते हैं आप शूलर चशिमा पहने उससे सूरिग रहन को देखें साथी तेलेस कोप से भी आप कई शहरों में सूरियंग को देख सकते हैं और समझ सकते हैं 5 गंटे 16 मिनट तक ये सूर्ग रहेंड चलने वाला है और सिर्फ देशी नहीं बल्कि विदेश की भी तस्रीर यानि कि अबुदाबी और कॉलंबो से भी जो तस्रीर आ रही है वो हम आप तक पहुचा रहे हैं साथी चैन्ने से भी हम आपको दिखा रहे हैं कि वहाँ पर किस स्टेज में इस वक्त सूर्ग रहेंड पहुच चुका है आरभी सिंग साहब लगाता है हमाएं साथ बने हुए आरभी सिंग साहब आपके नजरिये से हम बार-बार ये समझना चाहते हैं कि जो अलग-अलग शेहर हैं या पर जो अलग जहां पर इस वक्त अलग-अलग स्टेज पर सूर्ग रहेंड दिखाई दे रहा है उसको आप समझा सकी क्योंकि एक आम नागरिक जो आम जनता है वो जब सूर्ग रहेंड को देखती है तो वो से खगोले घटना के रूप में देखती है जो शायद वो आने वाले वक्त में देख पाई या फिर ना देख पाई तो उनके लिए एक ऐसा शर्ग होता है जिसे वो क्याप्चर करना चाहते हैं भले ही अपनी आखों से कुछ चंद सेकेंड के लिए कुछ पल के लिए और ऐसे में स्टेजिस को समझना बहुत एहम है क्योंकि पल-पल बदल रही है सूर् अपना की जानकारी नहोती तो हम लोग कभी सीधी आखों से सूरज को नहीं देखते हैं सीधी आखों से सूरज को देखने कोशिस नहीं करते हैं और उस समय ग्रहेंट के समय जब हमारा रेतना मुझे लगता कि कम रोशनी होगी तो हमारा रेतना ज्यादा फैला होगा और उ सुरक्षित रहिए आप अपने आखों को सुरक्षित रखिए यहर समय जब भी आप सूरज जब भी दिन में बाहर निकलते हैं तो सूरज की तरफ जनरली कोई देखता नहीं आज की तारीक में क्या हो रहा है कि हम बता रहें कि ग्रहेंड है और लोगों को लिके खड़े हैं जहां तक यह देखिए आप हर जगए अलग-अलग फेज़ेस हैं अलग-अलग हमारी धरती जो है हम आप यह मान के चलिए जस्ट इमेजिन करिए या मानिए कि यह सूरज एक कहीं पर एक इस्थित है कहीं पर एक बाहर एक आग का गोला जिसे रिंग आफ फायर आप कर हैं वह ठीक है एक रिंगा फायर पूरी तरह फायर है और धरती हमें हम धरती पर आप देखिए ग्लोब का पूरा द्र से देखिए यह ब्लोब पूरे अपनी एक्सिस में आप एमान के चलते हैं अपनी एक्सिस में सीधा नहीं खड़ा हुआ है सीधा नहीं यह साड़े बाइस डिग्री साड़े बाइस डिग्री अंस पे यह जुका हुआ है और जब हमारा जो जुका हुआ है तो हम जो यह रिंग चला रहे हैं हम जो ग्लोब को चला र तो जो सूरी की पोजीशन होगी, सूरी की स्थिति होगी हर जगे पर अलग होगी जिस समय दच्छिडी ध्रूम में बिलकुल कुछ नहीं चाया पड़ा रही होती हो समय इस समय उतरान में अगर सूर्य है तो उतर में हमारे पास प्रकास रहता दक्छिडी प्रकास नहीं सवाल है आपसे जो डाइमेंड रिंग इफेक्ट होता है या फिर बेली हैट इफेक्ट होता है वह अपसे लगभग कितनी देर बाद दिखाई देगा हां वो जब यह वो देखिये और इसमय इस नहीं हमें दिखाई पड़ेगी कि ओसूरज हमें पूरा का पूरा ढख जाए उसमें देखे एक सर्किल बच जाता है और जब पूरा ढखता है उसके बाद जब ये बढ़ना सुरू होता जब वो ग्रहन खतम होना सुरू होता तब हमें एक जिस घटना की आबात कर रही वो दिखाई पड़ती इस समय तो दिखाई नहीं पड़ेगी इस समय तो हमें किवल सरकिल दिखेगा एक पूरा ठीक है आप बने दी हमाई साथ आर्वी सिंग साहब हमें जानकारी दे रहे हैं हमाई साथ तमाम खास मेहमान बने हुए है इस खगोलिय घटना जो की अध्भुत नजारा है आज पूर सुर्ण गेहर का इस पर हमारी विशेश पेश कर जादे रहे हैं वक्त तक ब्रेक का हो चला है देखते रहे हैं आज तक